दोस्तो हम तीन लोग 300 किलो मीटर और तीन दिन में किया बद्रिनात का सफर तो वहां पर रात को पहुंचे और रात को महीं रुके होटल में तो वह थराली से कितना किलो मेटर दूर है तो तो आप सही जगह पर रुके हैं इसके बाद दूसरे दिन तुनहारा फॉन आया था शीदे शीदे जोशी मठ से नहीं या करनती आख से नहीं तो कहां से आया होगा पीपल कोटी से कौन शी जगह है पीपल कोटी अच्छा पीपल कोटी ठीक है वहां से जोशी मठ तो शायद 35 किलो मेटर 35 किलो मेटर है ठीक है तो तुम पीपल कोटी पहुच गे थे तो हनमान चट्टी से कई शरक पर कई चट्टिया मिलती रहते हैं मतलब शरक का ग्रेडियन्ट इस तरह का है कि मुझे बहुत से चक्कर लगाने पड़े वहां पर और अंत में एक इतनी उची जगह पर पहुचे वहां पर बरस जुलखे है वो बिलकुल जमीन पर ढ़की हुई शी थी और उसे कुछ मज़दूर लोग शाफ कर रहे थे तो वो जब साफ हो गया तब इसके बाद आगे को बढ़े और बद्रिनास पहुचे तो तुम्हारी यात्रा में क्या वहां पर तुम्हें उस उची जगह पर तुम्हें भी बरफ मिली या रास्ता बिलकुल साफ मिला कि अधेरे में हम्हें आपी साइकल के उपर lange जाकर के हमने अधेरे में हमानचती से बद्रिनाथ का सफर पूरा किया वारिष उपर से चत्तानों से वारिष का पानी गिर रहा था और नीचे से हम लोग साइकल चला रहे थे और हमारे पास लाइट थी हमारे पास टोटल गेहस थे उसको करते करते सामको साथ बजे उनका फॉन भी आ गया था जो और्गनाइजर थे कि आप लोग कहां पे हैं अच्छा और वो गाड़ी से फिर पूछ भी रहते हैं लेने के लिए हमने का नहीं हम पूरा करते हैं इसको जब हम अल्मोडे से आये हैं तो हम इसको पूरा करते हैं तो फिर हमने पूरा किया और सामको साड़े साथ बजे के करीब हम बद्रीनाथ पहुंच गया है इस परकार अल्मोडे से सीधे बद्रीनाथ तक की यात्ता जो लगबग तीन सौ किलो मीटर तुमने मुझे बद्ला प्रती दिन हम लोग 11 या 12 घंटे साइकल चलाते थे सुबह 6 बजे से लेकर शाम के 6-7 बजे तक साइकल चलाते थे तो तब ही जा करके यह 300 किलिमेटर की दूरी जो है तीन दिन में पूरी हो पाई अगर हम लोग ऐसा नहीं करते तो हमें एक दिन और लग जाता तो हमने टार्गेट तीन दिन का ही रखा था तो इसलिए हमने इसको इस तरीके से पूरा किया और हर मौसम में हमने साइकल चलाई आज सुबह यत्रा शुरू की बदरीनात के लिए माना पास और मोहंदा के साथ हुमें हमने सुबह 6 बजे अलमोडा से शुरू की अपना सफर और अभी हम पहुंच चुके हैं रन्मन यह रन्मन पूस्ट अपिस है और आज की हमारी यात्रा देखते हैं 130 किलोमेटर होगी यह आगे पता चलेगा अभी हलकी हलकी बारिश हो रही है अलमोडे के बाद हमने पहले यहीं पेस्टॉप किया था यह है डाग घर रन्मन यहा अब हमारे यात्रा ऑगी को रहा है मॉंदा हमारा पास तर जाएंगे हमारी यात्रा पूरी मज़दार होने वा लिया तो पूंच चुके हैं कौसानी कैं ब्रोह से कौसानी और यह हमारी तीन अ साइक्ल हैं पे देखिए और कौसानी से हमें जो है मीचे उतरना है हम तो अभी तो बहुत इनर्जी है लेखते हैं आगे क्या क्या मिलता है और क्या हम इंजॉय करते हैं यह हम प्रवेस कर चुके हैं चमुली डिस्टिक पे अलमोड़ा से निकले वे थे बस तीन किलो मेटर गौलम यहां से है और इसके बाद सुरू हो जाएगा चमुली जिला बदिनात यहां से 197 किलो मेटर है आज लगबग हमें 130 किलो मेटर का रन किया है अलमोड़ा से देख सकत हम चमुली के पास चमुली का डिस्टिक हेट कौर्टर है गोपिशर जो इस जगह से दिखलाई दे रहा है और नीचे बेह रही है अलग नंदा यह सड़क है जहां पर हमारी साइकलें खड़ी है और यहां से बहतरीन नजा रहा है आगे का चमुली से आगे बढ़के हम प्रियाग में दो नदियों का संगम है जो एक तो आती है नंदाकनी जो तुशूल के जड़ से आती है और दूसरा जो नदी है वो अलग नंदा उनके बीच में यह संगम इस्थली है इसके बाद हमारी यात्रा आगे की और बढ़ी और हम पीपल कोटी जाके रुग गए तीसरे दिन हमारा यह सफर सुरू हुआ पीपल कोटी से बदरीनात के लिए तो जोसी मट से पहले मिला हमें एक बहुत संदर वाटरफॉल और बरसाथ के कारण क्योंकि सुबह से यह बरसाथ थी और हम बारिश में भीग रहे थे और वाटरफॉल में पानी भी काफी बढ़ करीब था यहार है हमारे महंदा साइकलिस्ट यह देखिए अनमान चट्टी पहुंच चुके हम सुबह से चलते चलते और यह है हनमान जी का मंदिर लब यू अनमान जी जागो दोस्तो बदरीनात पहुंसते पहुंसते हमें बहुत रात हो गई थी तो इसलिए मैं रात के फोटो खींच नहीं पाया क्योंकि बारिश भी हो रही थी और दूसरे दिन सुबह उट करके हमने पहले तब तकुन्ड में सनान किया गरम पानी से तो हमारी थकान काफी मिट गई और इस पानी में नहाने का मज़ा तो अपने आप में गजब है शुरू में अंदर जाने में बहुत गरम लगता है लेकिन जब आप आपकी बॉड़ी इसमें एक्मर्टाइज हो जाती है तो फिर बहुत आनंद आता है करीब आदा घंटा इसमें रहने के बाद और पूरा नहाने का इंजॉय करने के बाद हम धीरे धीरे बड़े मंदिर की और बद्रिनात मंदिर के दर्शन के लिए वहीं पर हमें सभी साइकलिस्ट के साथ मिलना था दोस्तों मंदिर के पास ही सभी साइकलिस्ट को मिलने का निमंतरन दिया गया था तो इसलिए सारे साइकलिस्ट मंदिर दर्शन करने के साथ एक छोटी बैठक के लिए यहां पर आ रहे थे क्योंकि दूसरे दिन माना पास की साइकलिया तरह शुरू होनी थी जो कि 18,000 फिट की उचाई पर इस्तित है तो सभी लोगों को विसेश इंस्ट्रक्शन दिये जाने थे तो इसी के लिए ये लोग हमारे साथी कत्रित हुए थे अल्मोडा से लोग आये हैं और अल्मोडा वाले इतने जोस में हैं कि वो अल्मोडा से साइकल चलाते हुए आये हैं मंदर में साइकलिस्ट की मिटिंग के बाद हम लोग निकल पड़े माना गाओं की ओर जो बद्रिनाथ से सिर्फ तीन किलो मिटर की दूरी परिस्थित है और यहीं से एक रास्ता जाता है वसुधरा फॉल को तो हमने अपनी साइकल ने माना गाओं तक पहुँचाई यहां से हमारी दूसरे दिन की माना पास की या देवताल की यात्रा शुरू होनी थी तो इस तरह हम तीनों दोस्त अलमोडा से मौन सिंग भंडारी और कार्थिक भट और मैं अच्छी तरह बद्रिनाथ पहुँच गए और अब हमें तयारी करनी थी अगले दिन की माना पास की तो नेक्स्ट एपिसोड में जरूर देखीगा